छपरा में एक शादी के दौरान एक अनोखा कदम उठाया गया। दरअसल इस शादी में जितने भी लोग बाराती में आए थे, उन्हें एक अनोखा उपहार भेंट किया गया, जिसके बाद से ही ये शादी पूरे बिहार में चर्चा का विषय बना हुआ है। अब नमस्कार, मैं नेहा चौधरी, कैमरा पर्सन ओम प्रकाश के साथ, और आप देख रहे हैं जनता जंक्शन। सारण जिले में शादी के दौरान एक अनोखा उपहार दिए जाने की खूब चर्चा हो रही है, जहां वर वधु ने फेरे लेने से पहले बाराती में आए 21 लोगों को एक हेलमेट भेंट किया है। हेलमेट देने के साथ ही उन्होंने सड़क पर सुरक्षित चलने की अपील की है। मामला रसूलपुर थाना क्षेत्र के जमनपुरा गांव का है, जहां बलिदान दुबे की पुत्री बेबी कुमारी की बीते दिनों 2 जून को शादी थी। छपरा के जमनपुरा की बेबी की शादी सारण के कोपा थाना क्षेत्र के चौखड़ा गांव निवासी विकास मिश्रा से हुई थी। विकास कहते हैं कि जिस प्रकृति ने जीवन दिया है उसे सुरक्षित रखना हर मानव का धर्म है। अपने जीवन संगिनी के साथ आपदा और सड़क दुर्घटना जीवन रक्षा को लेकर संकल्पित है। उन्होंने अपनी पत्नी बेबी कुमारी के साथ ये संकल्प लिया है कि वे आपदा और सड़क सुरक्षा जीवन रक्षा के लिए लोगों को प्रेरित करेंगे और साथ ही साथ जागरूक भी करेंगे। विकास आगे कहते हैं कि शादी में बांटे गए हेलमेट से लोगों में सड़क सुरक्षा को लेकर निश्चित तौर पर जागरूकता आएगी। दरअसल ये संकल्प सबसे पहले बेबी कुमारी ने लिया था, जब दुल्हन बेबी कुमारी के बड़े पापा महंगू दुबे की 4 साल पहले मौत हो गई थी। महंगू दुबे की मौत चैनपुर रसूलपुर पथ पर सड़क दुर्घटना में हुई थी। घटना से आहत बेबी ने शपथ ली थी कि वह अपनी शादी में बारातियों को हेलमेट उपहार स्वरूप देगी और उनके साथ उनका स्वागत करेगी। जब बेबी की शादी तय हुई तो उन्होंने अपने संकल्प को विकास के साथ साझा किया और उन्होंने कहा कि मैं अपनी शादी में उपहार के स्वरूप में बारातियों को हेलमेट देना चाहती हूँ। विकास भी बेबी की बात से सहमत हुए और उन्होंने बेबी के साथ संकल्प लिया कि वह दोनों मिलकर सड़क सुरक्षा को लेकर लोगों को जागरूक करेंगे। वरवधु विकास बेबी ने बताया कि उन्होंने दिल्ली पुलिस के हेड कांस्टेबल संदीप शाही से प्रेरित होकर इस कदम को उठाया है। संदीप शाही को दिल्ली के लोग हेलमेट मैन के नाम से जानते हैं। संदीप दिल्ली समेत अन्य प्रदेशों में भी लोगों को सड़क सुरक्षा और यातायात नियमों के पालन के लिए हेलमेट पहनने की सलाह देते हैं। संदीप शाही भी बिहार के सारण जिले के रहने वाले हैं। उन्हें 2003 में दिल्ली पुलिस में कांस्टेबल के रूप में शामिल किया गया था। वर्तमान में वे हेड कांस्टेबल के रूप में कार्यरत हैं।
संदीप ने सड़क दुर्घटना के प्रति लोगों को जागरूक करना 2014 में शुरू किया था, जब उन्हें सड़क दुर्घटना का सामना करना पड़ा था। सड़क दुर्घटना जागरूकता के अपने समुदाय केंद्रित के माध्यम से दिल्ली की सड़कों पर अकेले ही हजारों हेलमेट वितरित करने में कामयाबी हासिल की है और मीडिया द्वारा उन्हें हेलमेट मैन की उपाधि दी गई है। उनके प्रभाव ने उनके गांव देवपुरा सहित छपरा, सिवान, पटना, बोकारो, रायपुर, बिलासपुर और अयोध्या में इसी तरह की जागरूकता अभियान को प्रेरित किया है। उनकी इस पहल पर 28 अप्रैल को भी जिले की एक बेटी की शादी में इक्यावन लोगों को उपहार स्वरूप हेलमेट प्रदान किया गया था। बाकी आप इस नवदंपत्ति के इस अनोखी पहल के बारे में और हेलमेट मैन संदीप शाही के बारे में क्या सोचते हैं, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। आगे की खबरों के लिए देखते रहिए जनता जंक्शन। धन्यवाद।